जस्प्रीद बुम्राह ने बेंड डकेट को बोल्ड किया वो तो देखने लायक नजारा था और फिर उनके सामने जो खुशी बनाई वो तो दुगनी हो गई जिस तरह से जस्प्रीद बुम्राह ने पिछली ओव में बेंड डकेट को LBW किया था हाला कि रोहिद शर्मा ने रिव्यू नहीं लिया भरत के कहने पर और फिर जब रीपले में देखा तो जस्प्रीद बुम्राह काफी ज्यादा निराशा में नजर आये थे जैसा कि आप लोग रियेक्शन भी देख सकते हैं और फिर अगले ही ओव में जस्प्रीद बुम्राह ने जो बोल्ड किया उस किस तरह से टीम इंडिया जल्द से जल्दी इंगलेंड के विकेट गिराती हैं